सो हेलो एवरीवन, तो आप लोगों का ट्वेंटी फर्स्ट जनवरी का फर्स्ट शिफ्ट का एग्ज़ाम भी ख़त्म हो चुका है यहाँ पे, और जितने भी क्वेश्चन स्टूडेंट ने भेजे और जो भी लेवल रहा है उसको भी डिस्कस करेंगे कि कल के कंपैरिजन परसों के कंपैरिजन में आज का लेवल कैसा रहा है और इसका क्या कट ऑफ पे इम्पैक्ट पड़ेगा। और घुमा फिरा के आप तो अभी देख ही लेंगे रिव्यू, लेकिन घुमा फिरा के मैं बस वही बोल सकता हूँ कि जो भी विजयपथ बैच वाला स्टूडेंट होगा उसका चालीस से नंबर नीचे उतरने वाला नहीं है, और जिसने भी लास्ट के टाइम पे पीटीएस डोज वगैरह किया होगा उसका भी आराम से आज का पेपर उसके लिए हलवा होगा। अब यहाँ पे मुझे पता है काफ़ी लोग ये बोलने लगते हैं कि नॉर्मलाइजेशन से नंबर घट जाएंगे, बिल्कुल ठीक है, मैं मान सकता हूँ कि हाँ, लेकिन आप ये मत समझिए कि भाई अगर आपको ईजी लगा है तो सबको ईजी लगा होगा। आप उस स्टूडेंट से पूछिए जो अगर, जैसे कि फॉर एग्जांपल आपके साथ में अगर कोई बैठा, अगर वो अपना PARMAR DEFENCE का स्टूडेंट नहीं है तो उससे आप पूछिए, उसके लिए वही क्वेश्चन टफ होंगे। जैसे कि फॉर एग्जांपल आज के फर्स्ट शिफ्ट में जैसे कि पूछा जीएस का, में पूछा नेटो का मुख्यालय कहाँ, नेटो ऑर्गेनाइजेशन का है, और मैंने आपको अगर याद हो डोज का जो लेक्चर चल रहा था उसमें मैंने बोला था इसके आने का काफ़ी ज़्यादा चांसेस है और ऑलमोस्ट हंड्रेड परसेंट लिख के ले लीजिए। मैंने विजयपथ बैच में भी ये चीज़ बोली थी, अगर आपको याद हो, ये हंड्रेड परसेंट आएगा। क्यों आएगा? Because Russia Ukraine tension की वजह से ये जो ऑर्गेनाइजेशन है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। लेकिन लोग क्या है बस वही यूनिसेफ यूनेस्को यूनिसेफ यूनेस्को, लेकिन नेटो का बहुत है, बहुत ही कम पढ़ाया जाता है। लेकिन मैंने आपको पक्का बता दिया था कि हंड्रेड परसेंट आएगा। तो ऑब्वियस सी बात है, अगर आपने इस, उसको एग्जाम में देखा तो आप आराम से कर ले जाएंगे, क्योंकि आपको पहले से ही मैंने वहाँ पे फोकस एक्स्ट्रा डालने के लिए बोला था। तो उसका मतलब ये नहीं कि सभी के लिए वो आसान होगा, तो इसलिए बहुत ज़्यादा डरने की भी ज़रूरत नहीं है कि भाई हमें तो पेपर बहुत आसान लगा तो हमारे नंबर क्या घट जाएंगे क्या। नॉर्मलाइजेशन में फ़र्क पड़ेगा नो डाउट, लेकिन इतना भी आप फ़र्क नहीं पड़ेगा कि नहीं भाई अगर आपके मान लो कि भाई चालीस नंबर आ रहे हैं तो घट के बत्तीस तैंतीस ऐसे हो जाएंगे, ठीक है। तो उतना डरने की ज़रूरत नहीं। बाकी नॉर्मलाइजेशन में भी बात डिस्कस करेंगे आगे वीडियोज़ में। लेकिन अच्छा आप मुझे ये बताइए जो लोग अभी देख रहे हैं वीडियो को कि आपको क्या लगता है आपके अकॉर्डिंग एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या हो सकती है। तब तक हम लोग क्वेश्चन देख लेते हैं आज की फर्स्ट शिफ्ट में। पेपर बहुत अच्छा आया, रागा पूरा आपका पढ़ाया हुआ आया, लॉडेबल का सिनोनिम आया, लॉडेबल मतलब प्रशंसा करना, किसी को किसी को प्रेज करना। अब ये भी अगर आपको याद हो तो मैंने ही करवाया था, अनुज सर ने तो करवाया ही था नो डाउट, और जो लास्ट के सेशंस थे अनुज सर का तो अब क्या ही मैं बोलूँ, हर रोज़ मुझे यही बोलना पड़ता है कि जो भी उन्होंने करवाया है लिमिटेड लास्ट के टाइम पे पूरा पेपर वहीं से फंस रहा है, ठीक है। नॉन वर्बल डिटो पीटीएस वाली थी, जीएस नेटो का मुख्यालय था, ठीक है, ये पीटीएस में भी था क्योंकि मुझे खुद याद है मैंने खुद ये डाला था, पीटीएस में भी था, मैंने डोज में भी करवाया है। प्लासी का युद्ध किसके बीच लड़ा गया, ये क्वेश्चन था, नहीं battle of Plassey was fought between, ये भी मैंने अच्छे से करवाया था, ठीक है। ये सेवनटीन फिफ्टी सेवन में हुआ था, किसके बीच में, नवाब सिराजुद्दौला और ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच में, जिसमें ईस्ट इंडिया कंपनी की जो फोर्सेज हैं उनको लीड किया था रॉबर्ट क्लाइव ने। अब इन जिनका आगे एग्जाम है उनके में पूछा जा सकता है बैटल ऑफ बक्सर। बक्सर का युद्ध सत्रह सौ चौंसठ में लड़ा गया था, किसके बीच में लड़ा गया था, ये क्वेश्चन पूछे जाने के चांसेस कम हैं। अगर आपको याद हो डोज वाले सेशन जब मैं ले रहा था तो वहाँ पे मैंने प्लासी का युद्ध कब हुआ था सत्रह सौ सत्तावन बताया था, किसके बीच लड़ा गया।
बैटल ऑफ बक्सर मैंने बताया सत्रह सौ चौंसठ में लड़ा गया और इसके किसके बीच लड़ा गया इसके पूछे जाने के चांसेस कम है, और उस बात पे भी अभी मैं कायम हूँ। उसका रीज़न ये है कि ये ईस्ट इंडिया कंपनी एक साइड थी और एक साइड थे आपके नरा-, सिराजुद्दौला था, ठीक है, नवाब ऑफ अवध था, और उस समय का जो मुगल रूलर था शाह आलम द्वितीय, ये तीनों लोग थे। तो इस वजह से तीन तीन नाम है, इसलिए पूछे जाने के चांसेस बहुत कम है, ठीक है। लेकिन ये ज़रूर पता होना चाहिए हुआ कब था बक्सर का युद्ध, सत्रह सौ चौंसठ, आने वाली किसी शिफ्ट में ही टपकेगा। बैरोमीटर से क्या मापते हैं, ये एनालॉगी में कुछ क्वेश्चन था कि अगर थर्मोमीटर से हम टेम्परेचर को मापते हैं, बैरोमीटर से क्या नापते हैं, कितनी बार, बिल्कुल एनालॉगी के फॉर्म में ही किया है ये हम लोगों ने, और एकदम डिट्टो ऐसे ही किया था, थर्मोमीटर से टेम्परेचर तो बैरोमीटर से क्या, रीजनिंग में हम लोग ये क्वेश्चन कर चुके हैं, ठीक है। और जीएस में भी पैसेज सिंपल इंग्लिश से इंटेलिजेंट का एंटोनिम एरर से दो क्वेश्चन अनुसर के पढ़ाए हुए, सब कुछ ऑलमोस्ट पढ़ाए हुआ है। तो वही मैं बोल रहा हूँ, अगर आपको पढ़ाया हुआ मिल रहा है तो इसका मतलब ये नहीं कि सबके लिए पेपर आसान है, क्योंकि सबने बहुत चीज़ें पढ़ी होती हैं। हाँ देखो, बोलने को कोई बोल सकता है कि हाँ ये पढ़ाया हुआ देखो पढ़ाया हुआ है, लेकिन मेन मुद्दे की बात ये होती है कि उसको स्टूडेंट कर पाया कि नहीं कर पाया, और स्टूडेंट वो तभी कर पाएगा जब उसको वो रिवाइज़ करके जाएगा मल्टीपल मल्टीपल टाइम्स, और रिवाइज़ तभी कर पाएगा जब उसके पास लिमिटेड कॉन्टेंट होगा, राइट। तो चलिए अब अगला देख लेते हैं। अगला है sir ji non verbal same to same, GK भी ईजी था, इंग्लिश बहुत easy. Who appointed governor of a state, मैंने आपको बोला था अगर किसी की भी अपॉइंटमेंट आ जाए बिना सोचे समझे क्या मारना है, प्रेसिडेंट, राष्ट्रपति, ठीक है। Hand hand written which can not be read, ठीक है, इलेजिबल जिसको पढ़ा ना जा सके, एक ऐसी हैंड राइटिंग, ठीक है, इलेजिबल। इंटेलिजेंट का सिनोनिम आया था, बहुत आसानी है, तो चाहे पढ़ा हो चाहे, मतलब मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि पढ़ाया हुआ था, नहीं भी पढ़ाया होता तो भी आई थिंक ऑलमोस्ट सभी कर ही लेते हैं। लियोनेल मेसी किस देश से है, बिकॉज अभी हाल ही में आपको पता हो कि फीफा वर्ल्ड कप कंक्लूड हुआ है और उसमें अर्जेंटीना जीता है, और उस अर्जेंटीना की जो जीत है उसमें सबसे बड़ा जो रोल था वो लियोनेल मेसी का था। आगे जिनका एग्जाम है याद रखिएगा, एक तो एम्बापे, ठीक है, एम्बापे किस कंट्री से हैं, और आपके जो ये रोनाल्डो, ठीक है, क्रिस्टियानो रोनाल्डो, ये किस कंट्री से हैं। तो चलिए एम्बापे का मैं बता रहा हूँ, फ्रांस से हैं, ठीक है। रोनाल्डो का आप कमेंट बताइए, रोनाल्डो, क्रिस्टियानो रोनाल्डो किस देश से हैं। पी से इनका नाम चालू होता है और इसी देश के लोग हमारे यहाँ पे पहले, सबसे पहले भारत में आए थे, ठीक है, और वहाँ के पहले थे, और वास्को डिगामा जिन्होंने भारत की खोज की थी। अब यहाँ पे आप छा गए गुरुदेव, अडोरेबल का सिनोनिम आया था, इंटेलिजेंट का एंटोनिम आया था, इंग्लिश एकदम हलवा थी, नॉन वर्बल पूरा रीजनिंग डोज से था, कुछ भी बाहर नहीं था। जीएस में वो जो लास्ट के बीस लेक्चर्स मैंने लिए थे, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं हुई होगी रीजनिंग में भी। जीएस में राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है, मेसी किस कंट्री से हैं, सब एकदम ईजी था जिसने भी आपके यूट्यूब से, ठीक है। अगला देखते हैं, अगला है सर पूरा पेपर फंसा पीटीएस से, फिगर डिट्टो और ऑप्शन तक भी। अब जैसे एक क्वेश्चन आया था यहाँ पे, किसी एक स्टूडेंट भी नहीं लिख रखा है आई थिंक, या फिर आगे लिख रखा होगा। एक क्वेश्चन आया था, ये आपका अंडमान और निकोबार द्वीप समूह को कौन अलग करता है, ठीक, अंडमान निकोबार द्वीप समूह को कौन अलग करता है। अब ये क्वेश्चन मैंने कई बार आपको करवाया भी है, डिट्टो पीटीएस में था, बिकॉज मुझे याद है मैंने रखा है इस क्वेश्चन को, अंडमान निकोबार को कौन सा चैनल अलग करता है, कौन सा जल डमरू मध्य अलग करता है, टेन डिग्री चैनल अलग करता है अंडमान और निकोबार द्वीप समूह को। पीटीएस यानी कि आपकी टेस्ट सीरीज़ में भी था, डिट्टो क्वेश्चन वहाँ से छपा है और मैंने आपको करवाया था। अब सोचो किसी किसी ने और टेस्ट सीरीज़ लगाई होगी जिस टेस्ट सीरीज़ में फालतू के क्वेश्चन है जो जी एस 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 सी में पूछी जाती है, जो एयरफोर्स है उसका लेना देना ही नहीं है, तो क्या वो उस क्वेश्चन को कर पाएगा? भले उसने टेस्ट सीरीज़ लगाई, सब कुछ पढ़ा है, लेकिन क्या उसके लिए वो ईजी होगा? बिल्कुल नहीं। या फिर हो सकता है कभी उसने पढ़ लिया हो, लेकिन वहाँ पे लिमिटेड दिया और उसमें मैंने आपको बोला जो भी पीटीएस में क्वेश्चन है, जो भी एक्स्ट्रा एक्सप्लेनेशन है, वहाँ से क्वेश्चन हिट होंगे। और वो डायरेक्टली क्वेश्चन ऐसा नहीं है एक्सप्लेनेशन में दिया हुआ था कि डायरेक्ट वही क्वेश्चन था कि अंडमान निकोबार द्वीप समूह को कौन सा चैनल अलग करता है, तो आंसर है टेन डिग्री चैनल, ठीक है। और मैंने करवा भी रखा है। तो ये क्वेश्चन सबके लिए आसान नहीं होगा, लेकिन जिसने पीटीएस लगाई होगी, जिसने सेशंस लिए होंगे, तो उसके लिए बहुत आसान होगा, ठीक है। और यहाँ पे क्वेश्चन था कि के बी, जी बी और इन एम बी वगैरह को ऑर्डर में लगाना था, तो हम लोगों ने इससे टफ लेवल किया कि भाई एक के बी में कितने बाइट्स होते हैं, एक किलो बाइट में कितने बाइट होते हैं, हज़ार चौबीस होते हैं, एक एम बी में कितने के बी होते हैं, ये भी आ, आगे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, हज़ार चौबीस के बी होते हैं। तो ये इस तरह के जो है क्वेश्चन आ सकते हैं आगे, तो याद रखिएगा बहुत आसान है। सबसे बड़ा होता है जीबी, उसके बाद उस उससे छोटा एमबी होता है और उससे छोटा उससे होता है केबी, यानी कि सबसे बड़ा गीगाबाइट, फिर मेगाबाइट और सबसे छोटा किलोबाइट और उससे छोटा बाइट और उससे छोटा बिट, ठीक है, और उससे छोटा निब्बल, ठीक है, निब्बल भी पूछा सकता है, ध्यान रखना। एक निब्बल में, ठीक है, एक निब्बल में आठ बिट होते हैं और एक बाइट में चार बिट होते हैं। ये भी सारे चीज़ें याद रखिएगा, आगे स्ट्राइक कर सकती हैं आपके एग्जाम में, ठीक। और जी को जी के तो डिट्टो आए हैं, एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन में आई, ठीक है। और that can not be read, इसका वन वर्ड सब्सटीट्यूशन आया। चलिए देख लेते हैं अगला, और अगला है यहाँ पे, ये आई थिंक विजयपथ बैच के स्टूडेंट ही हैं, बिकॉज इन्होंने शायद विजयपथ बैच एनरोल कर रखा है। है sir, thank you so much. Questions, world environment day again, ठीक है, बताने की ज़रूरत नहीं है कितनी बार ही हम लोगों ने किया। पाँच जून को वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे सेलिब्रेट करते हैं, मैं आपको लिख के देता हूँ। अब आगे वर्ल्ड योगा डे पूछेगा, ठीक है, इक्कीस जून को मनाया जाता है, याद रखिएगा। चलिए एक और डे मैं आपसे पूछता हूँ, कमेंट सेक्शन में बताइए कि वर्ल्ड हम वर्ल्ड विमेन डे कब मनाते हैं, इंटरनेशनल विमेन डे कब मनाते हैं, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाते हैं। बैटल ऑफ प्लासी किसके बीच में लड़ा गया, लियोनेल मेसी किस देश से बिलोंग करते हैं। Two question non verbal ditto PTS से थे, ठीक है। गवर्नर को कौन अपॉइंट करता है, what happened when salt mixed with water, ऐसा I think I think science का हो सकता है ये क्वेश्चन कि सॉल्ट को वाटर मिलाने से हो सकता है, ये B P M P B boiling point से कोई हो सकता है कुछ क्वेश्चन हो, प्लीज़ कंफर्म करिएगा क्या यही क्वेश्चन था क्या कि सॉल्ट मिलाने से क्या बॉइलिंग पॉइंट में क्या डिफरेंस होता है। पेट डॉग कैट, ये क्वेश्चन रिपीटेड है, ये क्वेश्चन अपने रीजनिंग वाले सेट से भी रिपीटेड है और ये क्वेश्चन अभी जो एग्जाम चल रहे हैं उसी से रिपीटेड है। अब ये क्वेश्चन आ चुका है पिछले शिफ्ट में, पेट डॉग कैट वाला ये, और मैंने आपको अच्छे से ये करवा भी रखा है अगर आपको याद हो, ठीक है, कि अगर मान लेते हैं कि ये जो आपके पेट डॉग कैट है, ठीक है, तो डॉग और कैट इनका आपस में कोई रिलेशन नहीं होगा, ठीक है, और ये पेट होंगे, पेट्स, ठीक है, पेट्स, क्योंकि कुछ डॉग पेट्स होंगे और कुछ कैट्स पेट होंगी, लेकिन सारे पेट एनिमल्स ना तो डॉग होंगे ना कैट होंगे, और ना ही सारे डॉग्स पेट के पेट एनिमल्स होते हैं। ऐसे तो नहीं सारे कुत्ते पालतू होते हैं, सारे बिल्लियाँ पालतू होते हैं, क्योंकि कुछ लोगों ने ये वाला वेन डायग्राम लगा के आए होंगे, मुझे ऐसा भरोसा है, लेकिन ये बिल्कुल गलत है, ठीक है, ये बिल्कुल गलत है। जो मैंने अभी बनाया था वो सही है, और ये मैं आपको स्क्रीनशॉट भी शेयर कर दूंगा, ये हम लोग कर चुके हैं, जिसने भी इस प्रैक्टिस सेट किया है उसके लिए आसान क्वेश्चन था ये, ठीक है, ये इस तरह का बनेगा। बाकी बाकी तो वही क्वेश्चन है, बार बार रिपीट हो के आ रहे हैं, ठीक है, डिट्टो आपका, डिट्टो आपका, डिट्टो आपका, मैं क्या ही दिखाऊं, ठीक है, तुम्हें भी लगेगा कि सर अपनी बड़ाई कर रहे हैं, लेकिन आपको ये पता है अगर किसी ना नहीं आता तो मैं एकदम स्क्रीनशॉट इसीलिए से दिखाता हूँ ताकि तुम्हें भी पता हो कि कैसा आ रहा है कैसा नहीं आ रहा है। नहीं आता, जैसे कल की सेकंड शिफ्ट थी, काफ़ी हार्ड थी, तो मैंने वो चीज़ एक्सेप्ट की कि भाई सिर्फ जीएस में अगर बात करें तो तीन चार क्वेश्चन ही डूएबल थे, बाकी छोड़ने लायक थे, तो वो आपकी गलती नहीं है, ठीक है। लेकिन हाँ, मैं आपको अगर आप इस लास्ट टाइम पे एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस की ओर भाग रहे हैं कि एक्सपेक्टेड क्वेश्चन क्या, एक्सपेक्टेड क्वेश्चन क्या, कुछ नहीं है जीएस में, कुछ नहीं है, जो मैंने पढ़ाया है उसको रिवाइज़ करो, ख़त्म। क्या आ जाए तुम्हें नहीं पता है, क्या आ जाए तुम्हें नहीं पता है। अब मैं यहाँ पे एक्सपेक्टेड क्वेश्चन के नाम से सीरीज़ चला दूँ, वीडियो डाल दूँ कि मेरे वीडियो पे व्यूज़ आ जाएँ, लाइव, वो सब फर्जी की चीज़ें मैं साफ साफ बता रहा हूँ, ठीक है। उससे मेरा तो फ़ायदा हो जाएगा, आपका कुछ फ़ायदा नहीं होगा। क्यों? क्योंकि कोई बता ही नहीं सकता जीएस में क्या लड़ेगा। जो अभी तक पढ़ाया है वही सफिशिएंट है, उसी को बार बार रिवाइज़ करें, आना है तो उसी में से आ जाएगा, नहीं तो फालतू के टाइम पर नए के चक्कर में पुराना भी भूल जाएंगे, ठीक है। तो उसको रिवाइज़ कीजिए, मैथ्स से फॉर्मूले रिवाइज़ कीजिए, मेंसुरेशन से एक क्वेश्चन जनरली आ रहा है, H C F L C M से क्वेश्चन आ रहा है, ठीक है। और बाकी जो भी ट्रेंड रहा है, जैसे सी I S I बिल्कुल छोड़िए अभी, क्योंकि अभी तक मैंने नहीं किसी स्टूडेंट से के मुँह से सुना है कि सी I S I से क्वेश्चन है, तो सी I S I छोड़िए। स्पीड डिस्टेंस टाइम पकड़िए, प्रॉफिट लॉस पकड़िए, परसेंटेज थोड़ा पकड़िए, थोड़ा सा मेंसुरेशन तो थोड़ा नहीं बिल्कुल पकड़ के रखिए, मेंसुरेशन से क्वेश्चन आ रहा है। एवरेज को थोड़ा सा पकड़ लीजिए, किसी किसी शिफ्ट में आ रहा है, या फिर मैं घुमा फिर और प्रोबेबिलिटी से किसी किसी शिफ्ट में क्वेश्चन आ जाता है। तो खासकर जिन स्टूडेंट ने एग्जाम दिया मैथ्स के रिगार्डिंग कमेंट में बताया कि उन्होंने क्या क्या क्वेश्चन देखे। बाकी मैं आपको यही बोलूँगा, इंग्लिश की प्लेलिस्ट बनी हुई है, पूरा जो अनुज सर ने करवा रखा है उसको रिवाइज़ कर डालो। मैथ्स में मैंने छः से सात या फिर सात से आठ लेक्चर लिए होंगे, उसकी प्लेलिस्ट बने हुए, उसको भी एक बार देख देख जाइए, क्योंकि कल के शिफ्ट में दो क्वेश्चन आ गए थे, वही मैथ के डिट्टो वही क्वेश्चन आ गए थे जो हम लोगों ने मैथ में किए थे। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप लास्ट के टाइम पे जो चीज़ें आपने कर रखी हैं भरोसा दिखाइए और उसको बार बार रिवाइज़ करिए, ठीक है। बाकी मिलते हैं अगले शिफ्ट के रिव्यू के साथ। बाकी कोस्ट गार्ड का भी नोटिफिकेशन आ चुका है, उसकी भी पीटीएस आपको जल्द मिलने वाली है। और बाकी अगर आपकी कोई ख्वाहिश, कोई तमन्ना, कोई गुजारिश, कोई आपकी अगर डिमांड हो तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। बाकी चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिल सकें। Telegram को ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे मैंने पुरानी वाली महा पीडीएफ शेयर की है, उसको पढ़ लीजिएगा। आज तो कोई करंट अफेयर का ऐसा कोई खासा क्वेश्चन आया नहीं है, लेकिन आगे आ सकता है। जैसे कल अभी तक दो दो क्वेश्चन आ रहे थे पुरानी वाली महा पीडीएफ से, लेकिन अभी आ, इस शिफ्ट में नहीं आया तो बाकी स्टैटिक वाली चीज़ें आसान आ गई, ठीक है, आपके लिए आसान आ गई। मैं फिर से बोलता हूँ आपके लिए आसान है, इसका मतलब नहीं वो सबके लिए आसान है, ध्यान रखिएगा इस चीज़ का, ठीक। और बाकी आगे के लिए कुछ भी हो सकता है, इसलिए जो चीज़ें अभी कर रहे थे उसी को करते रहिए, अपनी स्ट्रैटेजी को बार बार चेंज मत करिए। शिफ्ट के वो देख के रिव्यू देखिए, ठीक है, लेकिन अपनी स्ट्रैटेजी को बार बार मत बदलिए, ठीक है। धन्यवाद।